सो हेलो एवरीवन, जय हिंद। और आपको पता है मैं आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे प्रश्नों को लेके आता हूं। तो आज के इस वीडियो में भी हम ज्योग्राफी के शानदार तीस प्रश्नों को करेंगे। फ्रेंड्स, इन सभी वीडियो क्वेश्चंस को अच्छे से कर जाइएगा। दिया देखिए आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से सारे प्रश्नों को लिया गया है और परीक्षा में ज़रूर ये प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। सो इसके एक भी प्रश्न को आप छोड़िएगा नहीं, सभी को बहुत अच्छे से कर जाइएगा। तो शुरू करते हैं हमारे पहले प्रश्न से कि ओजोन परत जो है वो कहाँ पाई जाती है। तो देखिए ओजोन परत जो है वो कहाँ पाई जाती है, तो ओजोन परत जो है वो समताप मंडल में पाई जाती है। ओजोन परत बता दें आपको कि धरती की सतह से 15 से 35 किलोमीटर के बीच में जो है ओजोन परत आपको देखने को मिलता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन है कि पृथ्वी के वायुमंडल में सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर होती है। तो देखिए पृथ्वी के वायुमंडल में सबसे अधिक घनत्व जो है वो आपको किस जगह पे देखने को मिलती है, वो क्षोभ मंडल में देखने को मिलती है। फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ, ये क्षोभ मंडल, ये सारे मंडल जो है वायुमंडल का किस तरीके से जो है डिवीज़न किया जाता है मैं बता दूँ। तो वायुमंडल को मुख्यतः जो है वो पांच भाग में डिवीज़न किया जाता है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। मान लीजिए ये पृथ्वी है, ये पृथ्वी का सतह है, तो ये पृथ्वी का सतह से लेके ऊपर तक कुल पांच डिवीज़न किया जाता है, जिसमें से जो ये पहला होता है उसे हम क्षोभ मंडल कहते हैं। क्या कहते हैं? क्षोभ मंडल, और या फिर आप इसको ट्रोपोस्फेयर भी कह सकते हैं इंग्लिश में। तो ये ट्रोपोस्फेयर यानी कि क्षोभ मंडल होता है, या पृथ्वी की सतह से आठ से अट्ठारह किलोमीटर की ऊंचाई तक होता है। आठ किलोमीटर या ध्रुवों पे होता है और बाकी आपकी ये विषुवत रेखा पे ये अठारह किलोमीटर तक ऊंचा होता है। कौन? क्षोभ मंडल। इसके बाद दूसरा जो परत होता है वातावरण का यानी कि वायुमंडल का, तो दूसरा जो परत होता है उसे हम सप्ता-, समताप मंडल कहते हैं यानी कि स्ट्रेटोस्फेयर कहते हैं, जो कि पचास किलोमीटर तक ऊंचा रहता है। कितने किलोमीटर तक? पचास किलोमीटर तक। पहला जो है वो आठ से लेकर अठारह किलोमीटर, दूसरा जो है पचास किलोमीटर, उसके बाद तीसरा परत जो है उसे हम मध्य मंडल यानी कि मेजोस्फेयर कहते हैं, जो कि नब्बे किलोमीटर तक रहता है। कितने किलोमीटर? नब्बे किलोमीटर। उसके बाद वाला जो परत होता है उसे हम सब ताप मंडल कहते हैं यानी कि थर्मोस्फेयर कहते हैं, जो कि छह सौ चालीस किलोमीटर रहता है। और उसके बाद वाले को हम लोग क्या कहते हैं? एक्सोस्फेयर यानी कि बहिर्मंडल कहते हैं, जो कि लगभग दस हज़ार किलोमीटर तक ऊपर फैला होता है। तो ये पृथ्वी से इस तरीके से विभाजन होता है वायुमंडल का, इतने परत होते हैं और ये परत इस तरीके से इतने हाइट पे हमको देखने को मिलते हैं। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा इसे। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन आपके लिए था कि पृथ्वी के वायुमंडल में सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर होता है, तो देखिए पृथ्वी के वायुमंडल में सबसे अधिक घनत्व जो होता है वो होता है किसमें? क्षोभ मंडल में। क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A. नेक्स्ट क्वेश्चन है मेघ गर्जन वायुमंडल की किस परत पर होता है? तो देखिए मेघ गर्जन जो होता है, थंडरस्टॉर्म जो देखने को मिलता है, कड़क बिजली का चमकना, ये सब चीज़ें जो होती है वो हमें कहाँ पे देखने को मिलता है? तो ये सभी चीज़ें जो आपको देखने को क्षोभ मंडल में मिलेगी। कहाँ पे मिलेगा आपको? क्षोभ मंडल में। ऑप्शन सी बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, यानी कि ट्रोपोस्फेयर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी वातावरणीय परत सूर्य की पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है? तो देखिए वो कौन सी परत होती है जो सूर्य से जो पराबैंगनी किरण जो निकलती है उसको अवशोषित कर लेती है? तो ये परत होती है ओजोन मंडल। कौन सी? ओजोन मंडल, ओजोन लेयर। ऑप्शन डी बिल्कुल क्या होगा? करेक्ट होगा। मैंने आपको बताया कि पृथ्वी के सतह से करीब 15 से 35 किलोमीटर के बीच में यह फैली होती है। कौन? यह ओजोन लेयर, ओजोन मंडल। ऑप्शन डी क्या होगा? बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि समताप मंडल को जेट विमानों की उड़ान के लिए आदर्श माना जाता है, क्यों? तो देखिए जेट उड़ान जो होती है, सबसे पहले आपको याद रखना है कि जेट उड़ानें जितनी भी होती है वो समताप मंडल में होती है। और समताप मंडल में ही जेट क्यों उड़ती है, क्षोभ मंडल में क्यों नहीं, मध्य मंडल में क्यों नहीं? तो देखिए समताप मंडल में उड़ने का मुख्य कारण ये होता है कि ये जो परत होती है, इस परत में बादल और अन्य मौसमी घटनाएं नहीं होती है। तो जो प्लेन उड़ेगा और इस तरीके के अगर बादल और मौसमी घटनाएं, कड़कना, बिजली चमकना होगा तो एक्सीडेंट हो सकता है और एक दुर्घटना किसी भी प्रकार का हो सकता है, क्रैश हो सकता है प्लेन। लेकिन जो समताप मंडल है वहाँ पे ना बादल और अन्य मौसमी घटनाएं नहीं होती है, इसी कारण जो है प्लेन किसमें, तो समताप मंडल में उड़ता है। फ्रेंड्स एक चीज़ आप और याद रखिएगा कि समताप मंडल ही एक ऐसा मंडल है जहाँ पे सबसे कम गतिविधि देखने को मिलती है, मौसमी गतिविधि सबसे कम देखने को इसी परत में मिलती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि वायुमंडल में किस सतह में अधिक तापमान उतार चढ़ाव नहीं होता है। तो जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि कौन सा वो आ, आ, सतह है जहाँ पे जो तापमान का उतार चढ़ाव आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा, तो ये है समताप मंडल। इसी कारण प्लेन भी जो है इसी आ, आ, इसी जो है इसी सतह पे उड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ऋतु में क्षोभ मंडल की ऊंचाई में वृद्धि हो जाती है? तो क्षोभ मंडल यानी कि ट्रोपोस्फेयर जो कि ध्रुवों में आठ किलोमीटर तक फैली होती है जब पृथ्वी की सतह से, और विषुवत रेखा पे 18 किलोमीटर, 16 से 18 किलोमीटर तक ऊंची होती है। ये जो है किस ऋतु में जो है इसकी ऊंचाई और बढ़ जाती है? तो देखिए इसकी ऊंचाई जो है वह ग्रीष्म ऋतु में और भी बढ़ जाती है। कौन से ऋतु में? ग्रीष्म ऋतु में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि वातावरण की वह परत जो रेडियो तरंगों को परिवर्तित करती है कौन सी है? तो रेडियो तरंगों को परिवर्तित करने वाली तरंग कौन सी है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आयन मंडल। ठीक है, आयन मंडल। देखिए आयन मंडल के मैं बारे में बता दूं, आयन मंडल को मुख्य रूप से चार परत में बांटा गया। कितने परत में? इसे चार परत में बांटा गया है। ठीक है, पृथ्वी से लगभग 55 किलोमीटर के बाद आपको जो है पचपन किलोमीटर के बाद जो है डी, डी नामक परत देखने को मिलता है, ठीक है, याद रखिएगा। आयन मंडल की मैं बात कर रहा हूँ, किसकी? तो आयन मंडल की जब मैं बात कर रहा हूँ तो पृथ्वी से लगभग पचपन किलोमीटर के बाद जो आपको डी परत देखने को मिलेगा, ठीक है। डी के बाद आपको ई परत देखने को मिलेगा और इसमें अधिक आयंस पाए जाते हैं। डी था, उसके बाद ई परत होता है, सबसे अधिक आयंस यहाँ पे देखने को मिलते हैं, ठीक है। इसकी पृथ्वी से लगभग 145 किलोमीटर ऊंचाई होती है, शुरू वाले की 55, दूसरे की 145 किलोमीटर ऊंचाई होती है, 145। इसी को जो है केनली, अ, केनली हेवी साइड कहा जाता है। इस परत को क्या कहते हैं? केनली हेवी साइड भी कहते हैं। इसके बाद वाले जो परत होती है उसे एफ परत कहते हैं, जो कि 200 किलोमीटर ऊंचाई तक होती है, और सबसे अंतिम वाले को एफ टू परत कहते हैं। तो याद रखिएगा, सबसे पहला जो आयन मंडल का जब बात आएगा तो आयन मंडल को चार भाग में बांटते हैं, जिसका पहला परत होता है डी परत, फिर होता है ई परत, फिर होता है एफ परत और फिर होता है एफ टू परत, ठीक है। तो याद रखिएगा ये चार। तो यहाँ क्वेश्चन जो था कि वातावरण की वह परत जो रेडियो तरंगों को परिवर्तित करती है वह कौन सी है? तो कौन सी तरंग जो है रेडियो तरंगों को परिवर्तित करती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आयन मंडल, ऑप्शन ए आयन मंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संचार उपग्रह किस वायुमंडलीय स्तर के, अ, में स्थिर होता है, स्थित होता है, सॉरी। तो जो संचार उपग्रह जो हम लोग टेलीकम्युनिकेशन जो, अ, सैटेलाइट भेजते हैं वो वायुमंडल के कौन से स्तर पे जाके वो रह, रहता है, वहाँ पे स्थित होता है? तो देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी आयन मंडल, आयनोस्फीयर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है वायुमंडल में ओजोन स्तर के अवक्षय का कारण निम्न में से कौन सा रसायन है? तो वायुमंडल में जो ओजोन लेयर, अ, घटते जा रहा है वो किस कारण से घटते जा रहा है? वो जो पतला होते जा रहा है, उसमें छेद होते जा रहा है, वो कौन से कारण से? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन किससे निकलता है? सेविंग करने वाली क्रीम से निकलता है, रेफ्रिजरेटर से निकलता है, ये सभी चीज़ें से क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है रिलीज होती हैं। लेकिन हालांकि आज की जो रेफ्रिजरेटर आती हैं उसमें ये जो है नहीं निकलता है। तो याद रखिएगा कि आयु वायुमंडल में जो ओजोन का स्तर है वो किस चीज़ से जो है, अ, अवक्षय उसका हो रहा है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायुमंडल के किस भाग में जलवाष्प की कुल मात्रा का 90% भाग विद्यमान रहता है? तो कौन सा जो है, अ, भाग है वो जलवाष्प का 90% भाग वहीं पे विद्यमान रहता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी एफ परत में। कौन से परत में? एफ परत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वायुमंडलीय परत को मौसमी परिवर्तनी की छत के नाम से जाना जाता है? यानी कि सबसे अधिक वहाँ मौसम से संबंधित परिवर्तन के कारण उसे मौसमी छत के नाम से बुलाया जाता है। तो ये परत होता है क्षोभ मंडल यानी कि ट्रोपोस्फेयर। ऑप्शन बी क्या है? बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हवाई जहाज प्रायः डैश में उड़ते हैं। तो हवाई जहाज जो है फ्रेंड्स वो समताप यानी कि स्ट्रेटोस्फेयर में उड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी की समीप पाए जाने वाली वायुमंडलीय परत क्या कहलाती है? तो पृथ्वी के नज़दीक जो पाई जाती है वायुमंडलीय परत उसे हम क्या कहते हैं? उसे कहते हैं ट्रोपोस्फेयर। उसे क्या कहते हैं? ट्रोपोस्फेयर। ऑप्शन ए बिल्कुल क्या होगा? करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वातावरण में सबसे ज़्यादा ओजोन का संकेंद्रण कहाँ होता है? तो देखिए वातावरण में ओजोन का सबसे ज़्यादा संकेंद्रण जो है कहाँ पे होता है, वो होता है समताप मंडल में। ऑप्शन सी बिल्कुल क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायु दाब यानी कि प्रेशर जो है प्रायः सर्वाधिक होता है जब वायु होती है। तो कैसे वायु में जो है प्रेशर सबसे अधिक आपको देखने को मिलेगा? देखिए प्रेशर सबसे अधिक ठंडी वायु में देखने को मिलता है, ठंडी तथा शुष्क। तो देखिए एक प्लेस है गर्म, एक प्लेस है ठंडा, ठीक है। तो गर्म प्लेस से जो हवा ऊपर उठती है, ऊपर उठने के बाद यहाँ चली जाती है ठंडे जगह पे। अब ठंडा जगह में इसका जो है मास भारी होने के कारण ये नीचे आ जाती है और नीचे आने के बाद फिर यहाँ से ये है ट्रांसफॉर्म होके यहाँ आती है, क्योंकि यहाँ पे लो प्रेशर आ जाता है और यहाँ पे हाई प्रेशर बन जाता है। तो याद रखिएगा गर्म के जगह के कंपैरिजन में लो जो ठंडी जगह होती है वहाँ प्रेशर भी ज़्यादा होता है। साथ ही साथ जो है जो शुष्क ठंडी और प्लस शुष्क, ठंडी जगह ऑटोमेटिक आपको पता है शुष्क ही होती है, तो शुष्क और ठंडी जगह में प्रेशर आपको ज़्यादा देखने को मिलता है। तो क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु दाब में अचानक आने वाली कमी निम्न में से किसका सूचक है? तो प्रेशर बैरोमीटर में अचानक जो है आपको बैरोमीटर जो है वायु दाब को नापता है, आपको पता है। तो बैरोमीटर में अगर अचानक रीडिंग आपका एकदम घट के नीचे आ गया है तो इसका क्या मतलब है? तो देखिए बैरोमीटर का रीडिंग घटने का मतलब है कि तूफान आने वाला है, ठीक है, तूफान आने वाला है, तभी वहाँ पे जो है बैरोमीटर की रीडिंग घट गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समान वायु दाब पाया जाता है, तो सामान्य वायु दाब आपको कहाँ पे देखने को मिलता है? तो समान वायु दाब जो है वह सागर तल पे आपको समान वायु दाब देखने को मिलेगा, सागर तल सी लेवल पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डोल ड्रम पेटी का विस्तार सामान्यतः पाया जाता है, तो डोल ड्रम जो है वो उसका विस्तार सामान्यतः कितने से कितने डिग्री तक पाया जाता है? जो अर्थ में आ, सारे जो डिग्रीज बांटे गए हैं, जीरो डिग्री से है ना, उसके बाद thirty degree, forty five degree, sixty degree, ninety degree, तो कहाँ से कहाँ तक पाया जाता है? तो देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, भूमध्य रेखा से लेकर लगभग 10 डिग्री उत्तर और दक्षिण, यानी जीरो डिग्री से ऊपर 10 डिग्री तक और नीचे 10 डिग्री तक। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि कुछ कुछ एग्जामिनेशन में मैंने इसको इस 10 डिग्री को मैंने 5 डिग्री भी देखा है, यानी कि 0 डिग्री से ऊपर 5 डिग्री और 0 डिग्री से नीचे 5 डिग्री। तो जैसा ऑप्शन रहेगा वैसा आपको टिक करना है। यहाँ 10 डिग्री है तो यहाँ हम मारेंगे भूमध्य रेखा से ऊपर 10 डिग्री और नीचे 10 डिग्री, तो भूमध्य रेखा से लगभग 10 डिग्री उत्तर और दक्षिण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डोल ड्रम, जो डोल ड्रम क्षेत्र होती है उसकी क्या विशेषता होती है? देखिए डोल ड्रम क्षेत्र जो होती है उसकी विशेषता ये होती है कि वहाँ पे निम्न दाब आपको यानी कि लो प्रेशर बेल्ट इसे माना जाता है, ठीक है, और वहाँ पे पवन जो होती है वो बिल्कुल शांत होती है। तो निम्न दाब एवं शांत पवन ही जो है विशेषता होती है किसकी? डोल ड्रम क्षेत्र की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शांत पेटी किस रेखा के दोनों ओर पाई जाती है? जैसा कि अभी हमने बात किया तो शांत पेटी जो है भूमध्य रेखा जीरो डिग्री से ऊपर और नीचे जो है ये शांत पेटी हमें देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व के सभी उष्ण मरुस्थल निम्न में से किस पेटी में स्थित है? तो उष्ण मरुस्थल जो है आ, किस पेटी में स्थित आपको पूरे जो है विश्व में देखने को मिलते हैं? तो ये जो है उपोष्ण कटिबंधीय उच्च दाब पेटी में देखने को मिलेंगे। तो आपसे पूछा जाए कि उष्ण मरुस्थल कैसे जगह पे पाया जाता है, तो उष्ण मरुस्थल पूरे विश्व में जो है उपोष्ण कटिबंधीय उच्च दाब पेटी में ही पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेट धाराएं जो जेट स्ट्रीम होती है वो प्रायः पाई जाती है। तो जेट स्ट्रीम जो है वो हवा का लेयर होता है, एक मोटी जो है आ, मध्यम मोटाई की हवा का एक धारा होता है, धारा के जैसा होता है ये हवा का, और ये बहती है ऊपर ऊपर लेवल पे ही बहती है ये। तो जेट स्ट्रीम जो है कौन से लेयर पे पाई जाती है? तो जेट स्ट्रीम जो है वह पाई जाती है क्षोभ सीमा पे, ठीक है, क्षोभ सीमा ट्रोपोस्फीयर जहाँ पे ख़त्म होता है उसी जगह पे जो है आपको जेट स्ट्रीम देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यापारिक हवाएं किन अक्षांशों से किन अक्षांशों की ओर बहती है? तो जो व्यापारिक हवाएं होती है वह अश्व अक्षांशों से विषुवत रेखा की ओर बहती है, ठीक है। कहाँ से? तो हॉर्स लैटिट्यूड से लेकर जीरो डिग्री जो होता है इक्वेटर उसकी तरफ जो है बहती है। तो ऑप्शन सी बिल्कुल क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उच्च दाब क्षेत्र से भूमध्य सागर की ओर चलने वाली पवनें होती हैं। तो जो उच्च दाब क्षेत्र जो क्षेत्र होता है यानी कि हाई प्रेशर जो एरिया ये बेल्ट होता है उससे जो है भूमध्य सागर की ओर जो हवाएं चलती, जो पवनें चलती, उसे क्या कहते हैं? तो वैसे पवनों को व्यापारिक पवन कहते हैं, ट्रेड विंड्स कहते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, व्यापारिक पवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यापारिक हवाएं होती है, तो व्यापारिक हवाएं कैसी होती है? व्यापारिक हवाएं जो है वह नियमित होती है और साथ ही साथ स्थिर होती है, नियमित और स्थिर होती है। ऑप्शन ए बिल्कुल क्या है, करेक्ट है। नेक्स्ट है कि पूरे वर्ष एक ही दिशा में प्रवाहित होने वाले पवन को क्या कह, क्या कहते हैं? तो पूरे साल भर जो है एक ही दिशा में जो पवन बहती है वैसे पवन को क्या कहते हैं? तो वैसे पवन को कहते हैं सनातनी पवन। क्या कहते हैं? सनातनी पवन। ऑप्शन बी क्या होगा, बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यापारिक पवनें कहाँ से चलती है? तो ट्रेड विंड्स जो है वो कहाँ से कहाँ चलती है? तो ट्रेड विंड्स जो है वो उपोष्ण उच्च दाब से चलती है। कहाँ से? उपोष्ण उच्च दाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वी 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 आई है, बहुत बार पूछा गया और हमेशा पूछा जाता है कि गरजती चालीसा, प्रचंड पचासा और चीखता साठा, ये तीनों जो है ये क्या है एक्चुअली? तो ये तीनों के तीनों जो है कि अब बहुत सारे एग्जाम में पूछेंगे ये सवाल। तो ये तीनों जो है वो दक्षिणी गोलार्ध में पश्चिमी पवनें हैं। कैसी पवनें हैं? तो पश्चिमी पवनों को कहते हैं क्या? तो गरजती चालीसा, प्रचंड पचासा एवं चीखता साठा, ठीक है। ये इतने डिग्री लैटिट्यूड पे ये पवन पाई जाती है, इसीलिए इसका नाम उसी तरह का दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर 29 का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है एंड इस वीडियो का सबसे लास्ट क्वेश्चन है कि दहाड़ता चालीसा क्या है। तो फ्रेंड्स दहाड़ता चालीसा क्या है? तो दहाड़ता चालीसा दक्षिण गोलार्ध में 40 डिग्री अक्षांश के पास चलने वाली तेज हवा है। तो जहाँ 40 आएगा, जहाँ 60 आएगा, समझ जाइएगा वो डिग्री वहाँ पे दर्शा रहा है। तो यहाँ पे चालीसा का मतलब 40 डिग्री हो गया और दहाड़ता के नाम से जाना जाता है, दक्षिणी गोलार्ध में पाया जाता है पवन। तो दक्षिणी गोलार्ध में 40 डिग्री अक्षांश के पास चलने वाली तेज हवा को क्या कहते हैं? दहाड़ता चालीसा। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक करें और साथ ही साथ अपना वैल्यूएबल कमेंट करना ना भूलें, हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहता है। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। जय हिंद।